सभी किसान साथियों को राजेश कटारिया तरफ से नमस्कार। आज भी हमारा विषय होगा स्पेशल बंधाई करने से पहले जो पौधे की छटाई होती है वो क्यों ज़रूरी है, उसके क्या क्या फ़ायदे हैं और कैसे करनी है। कई साथियों को पता नहीं होता, वो ज़्यादा कटाई कर देते हैं जिससे हमारा प्रोडक्शन कम हो जाता है। तो कटाई करने की कौन कौन सी टहनी है, कौन सी को हटाना चाहिए, इस सब विषय में बात करेंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले सभी किसान साथियों से अनुरोध करूंगा, जो नए साथी हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ के साथ बेल आइकन दबा दें। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर किया करें। तो साथियों, ये हमारा पौधा, इसकी अभी हमने कोई छटाई नहीं की है। मैं थोड़ा नीचे से दिखा देता हूँ आपको, देखिए इसकी हमने कोई छटाई नहीं की है और ये हमारा पौधा है। इसकी हमने एक साइड से छटाई की है क्योंकि हम इसी लाइन में छटाई करने लग रहे हैं, दूसरी लाइन में जाएंगे तब दूसरी साइड का करेंगे। तो इस तरह से आपने करनी है। इसके एक तो जैसे जब हम बंधाई करेंगे तो बंधाई करेंगे, जो बंधाई से अगर आपके पौधे की ग्रोथ एवरेज 15 अगस्त के आसपास हमने बंधाई स्टार्ट करनी पड़ती है। अपने <clears throat> जो बांस वगैरह है वो पहले से गाड़ना शुरू कर दे, बंधाई करनी है अपने 15 अगस्त के आसपास। तो साथियों, जैसे हाइट हमारे पौधे की एवरेज 10 फीट है, अगर 10 फीट की हाइट है तो इसका हाफ यानी कि जो हम रस्सी बांधेंगे या तार बांधेंगे, पेट वायर बांधेंगे, जो भी हम जिस चीज़ से बंधाई करेंगे, वो हमारा एवरेज जो है इसके हाफ, यानी अगर 10 फीट का आपका पौधे की हाइट है तो हमने 5 फीट पे वो बांधना पड़ता है। तो उदाहरण के तौर पे जैसे ये देखिए, ये हमारी एवरेज जो है ये 5 फीट का है यहाँ पर, लेकिन इससे नीचे ये टहनी है, ये टहनी बंधाई में नहीं आएंगी और इस पर जो भी फल लगेगा, एक तो उसकी क्वालिटी नहीं बनेगी, दूसरा हो सकता है ये टहनी आपकी ज़मीन से सट जाए, क्योंकि ज़मीन से एवरेज लगभग 2 फीट ऊंची टहनी है ये, तो ज़मीन से सटेगी तो इसमें फंगस लगने का अंदेशा रहेगा और हवा और धूप भी नहीं लगेगी, तो इससे क्वालिटी नहीं बनेगी, क्वालिटी नहीं बनेगी तो आपको रेट नहीं मिलेगा। तो जो रस्सी से नीचे जितनी भी शाखाएं हैं जो हल्की हल्की शाखाएँ होती हैं, जैसे ये देखिए, <clears throat> ये शाखाएँ हैं, इसको आप इस तरह से ये शाखा निकाल दें। हल्के वाली सभी शाखाओं को आप कटर से बिल्कुल साफ कर दें। जितनी भी नीचे आपको दिखाई दे रही हैं, लगभग दो फीट से नीचे। इस तरह से ये सभी को हमने हटा देना है, ताकि हमारे पौधे में अच्छी तरह से धूप भी लगे और हवा भी लगे। आप कटर से या अगर आपको मोटी ज़्यादा टहनी है, छोटी टहनियों के लिए ये कटर सही है, और बड़ी टहनी कई बार क्या होती है, मोटी टहनी जो होती है वो साइड में ज़्यादा भागती हैं, हमने मजबूरी में उनको भी काटना पड़ता है। तो उसके लिए ये <clears throat> गेयर वाला कटर है। ये एवरेज जो है लगभग एक इंची के आसपास ये खुल जाता है, एक से डेढ़ इंची, एक से डेढ़ इंची की ये कटाई आसानी से कर देता है। जैसे मैं अभी काट के दिखाऊंगा आपको, जैसे हमने इस टहनी को काटना है, एक हाथ में मेरे फ़ोन है इसलिए इस तरह से ये आसानी से काट देता है, इसमें जोर नहीं लगता क्योंकि इसके अंदर गेयर है। तो साथियों इस तरह से इनको जितनी भी आपको दो फीट से नीचे छोटी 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 काफ़ी मात्रा में दिखाई देंगी, इनको सभी को इसी तरह से हटा दें। इससे क्या फ़ायदा होगा आपको, एक तो आपके पौधे में अच्छी तरह से एयर यानी कि हवा लगेगी, और साथ ही साथ जो दोपहर वाली जो धूप है वो भी नीचे तक आने की कोशिश करेगी। ये देखिए साथियों, इस तरह से ये टहनी एक और रहेगी। ये देखिए कटाई करने से पहले ये हमारा पौधा कैसे दिखाई देता था। अब जैसे हमने इसकी छटाई कर दी, छटाई करने के बाद ऐसा दिखेगा। ये इस तरफ देखिए, इसकी हमने दोनों तरफ से छटाई कर रखी है।
छटाई करने के बाद आपका पौधा इस तरह से दिखाई दे। जब भी हम इसको बंधाई करेंगे तो एक तो बंधाई करने में आसानी होगी, दूसरा क्या है, जब भी आप स्प्रे वगैरह करोगे, अगर आपने बंधाई नहीं की तो स्प्रे करने में दिक्कत आएगी। जैसे ये टहनी है, ये देखिए, ये लगभग आधा एरिया कवर कर रही है। इधर की जो टहनी थी वो भी आधा एरिया, तो रास्ता निकलने का नहीं था। जहाँ मैंने छटाई नहीं कर रखी, मैं थोड़ा आपको वो भी एरिया दिखा देना चाहता हूँ, वहाँ समस्या क्या आती है। <clears throat> ये समस्या उन किसानों के सामने आती है साथियों, जिन किसानों ने आठ बाई दस पे या दस बाई दस पे पौधे लगा रखे हैं। अगर किसी किसान ने आठ बाई बारह पे लगा रखे हैं तो उसने बहुत ही कम छटाई करनी पड़ती है। ये देखिए साथियों, ये बगैर छटाई का है। अगर इस तरह से इसमें हम स्प्रे वगैरह करेंगे तो ये टहनी हमारे सामने आएंगी, हमने स्प्रे करने में इसमें परेशानी आएगी। दूसरा, जिस समय हम तुड़ाई करेंगे, तुड़ाई में काफ़ी परेशानी आएगी। ये देखिए, आपको गली पूरी तरह से बंद दिखाई दे रही है और इधर देखेंगे तो आपको ये गली पूरी तरह से आपको खुली हुई दिखाई देगी। इसमें आगे एक प्लांट और बचा हुआ है छटाई का। तो छटाई के बेनिफिट ये ये हैं, एक तो आपके पौधे को हमेशा हवा लगेगी, धूप लगेगी, क्वालिटी अच्छी बनेगी, फंगस कम लगेगी, क्वालिटी अच्छी बनेगी, आपका प्रोडक्शन अच्छा निकलेगा, प्रोडक्शन अच्छा निकलेगा तो आपको रेट अच्छा मिलेगा। तो साथियों, इस तरह से बंधाई करने से पहले अपने पौधे की छटाई ज़रूर करें। एक साथियों, एक साथी ने बगैर उसके, बगैर बात करे, बगैर वीडियो देखे, उसने क्या किया, एक वीडियो में हमने बता रखा था भाई चार से पाँच शाखाएं रखें। तो साथियों, इस समय हम चार से पाँच शाखाएं नहीं रख सकते। इस समय हमने सिर्फ जो छोटी टहनियाँ हैं, जो लगभग दो फीट से नीचे की जो टहनियाँ हैं, सिर्फ हमने उन्हीं को हटाना होता है। वो चार से पाँच शाखाएं साथियों हम उस समय रखते हैं जिस समय हमारा पौधा दो ढाई तीन फीट का होता है। अगर आप उस समय चार से पाँच शाखाएं रखेंगे तो वो शाखाएं डेवलप होके और वो पूरी तरह से एक पेड़ बन जाता है। लेकिन अगर हम <clears throat> इस समय चार से पाँच रखने की कोशिश करेंगे तो हमारा प्रोडक्शन काफ़ी हद से कम हो जाएगा, क्योंकि इस समय ज़्यादा शाखा डेवलप नहीं होंगी साथियों। तो ये विशेष ध्यान रखें। आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए सभी साथियों का धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय माता दी।